कॉलीफिला। इसके बाद कॉलीफिला कहती है, ये हुई ना बात, अब मैं गोकू को अपनी असली पावर दिखाऊँगी। इसके बाद वेजिटा कहता है, ये तो इसे लड़ने के लायक बिल्कुल भी नहीं है, ये तो कैकरोट के सामने बिल्कुल भी नहीं टिक पाएगी। जीरन कहता है, ये बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। इसके बाद केल भी कहती है, हे सिस्टर, क्या तुम सच में उनसे अकेले लड़ना चाहती हो? इसके बाद कॉलीफिला कहती है, चिंता मत करो केल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और ये कह के कॉलीफिला लड़ाई के लिए तैयार हो जाती है। इसके बाद केल कॉलीफिला से कहती है, ठीक है सिस्टर, जैसा तुम चाहो। इसके बाद हम देखते हैं कॉलीफिला कहती है, शुक्रिया केल। और ये कह के कॉलीफिला लड़ाई के लिए तैयार हो जाती है। और हम देखते हैं गोकू बिल्कुल शांत खड़ा होता है, बिना कोई मूव किए, और वो कॉलीफिला को देखता रहता है। और इसके बाद हम देखते हैं कि कॉलीफिला सुपर सेन थ्री में बदल जाती है और वो गोकू की तरफ़ बहुत ही जोरदार हमला करती है। और हम देखते हैं कि गोकू कॉलीफिला के पंच को बहुत ही आराम से रोक लेता है। कॉलीफिला ये देखकर बहुत ही चौंक जाती है और कहती है, नहीं, ये कैसे हो सकता है? और इसके बाद हम देखते हैं गोकू कॉलीफिला पे एक बहुत ही जोरदार पंच करता है। इसके बाद कॉलीफिला कहती है, आह, ये तो बहुत ज़ोर का था। और उसके बाद फिर हम देखते हैं गोकू वहाँ से तुरंत गायब होकर कॉलीफिला के सामने आ जाता है। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि कॉलीफिला बिना वक्त गवाए गोकू पर अपना हमला शुरू कर देती है, लेकिन गोकू उसके हमले को बहुत ही आराम से रोक रहा था। इसके बाद कॉलीफिला कहती है, नहीं, मैं तो इसे बिल्कुल भी हिट नहीं कर पा रही। इसके बाद कॉलीफिला गोकू पे एक की ब्लास्ट से हमला करती है, लेकिन हम देखते हैं गोकू उसके हमले को बहुत ही आसानी से रोक लेता है। सभी लोग ये देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और सबसे ज़्यादा हैरानी कॉलीफिला को होती है कि गोकू ने उसके हमले को इतनी आसानी से कैसे रोक लिया। उसके बाद हम देखते हैं कॉलीफिला अपने घुटनों पे बैठ जाती है और वो ये सोचने लगती है कि वो बहुत ही कमज़ोर सैयन है, वो गोकू से फाइट नहीं कर सकती। इसके बाद हम देखते हैं कि गोकू कॉलीफिला से कहता है, कभी भी हार मत मानना, मुझे पता है तुम्हारे अंदर एक छुपी हुई शक्ति है, तो चलो उठ जाओ और मुझसे लड़ो, समझे? गोकू कॉलीफिला को हौसला देते हुए कहता है। फिर इसके बाद कॉलीफिला कहती है, क्या आपको सच में लगता है गोकू समा मैं ये कर सकती हूँ? इसके बाद गोकू कहता है, हाँ मुझे पता है, तुम एक दिन बहुत ही ताकतवर सैयन बनोगी और जिनसे तुम प्यार करती हो तुम उन सभी की रक्षा करोगी। इसके बाद हम देखते हैं कि कॉलीफिला गोकू को thank you बोलती है और इसके बाद गोकू कहता है, ठीक है कॉलीफिला, अभी के लिए इतना ही, अब मैं चलता हूँ। और इसके बाद हम देखते हैं गोकू दूसरे फाइटर से लड़ने के लिए चला जाता है और उसके बाद गोकू कहता है, तो चलो अब देखते हैं कि मैं अब किससे लड़ूँगा और वो कौन होने वाला है। उसके बाद गोकू सभी वॉरियर्स को देखने लगता है। वेजिटा गोकू से कहता है, हे कैकरॉट, तुम मुझसे लड़ोगे। वेजिटा की ये बात सुनकर बीरस बहुत ही गुस्सा हो जाता है और बीरस वेजिटा से कहता है, हे वेजिटा, तुम एक नंबर के बेवकूफ़ हो, वो गोकू सामा है, उन्हें थोड़ी इज़्ज़त दो, समझे बेवकूफ़। इसके बाद हम देखते हैं गोकू कहता है, तो ठीक है, चलो इस लड़ाई को शुरू करते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं गोकू बहुत ही तेज़ी से वेजिटा पर हमला करता है। गोकू की स्पीड बहुत ही ज़्यादा थी, तो वेजिटा गोकू की स्पीड को देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है और वो गोकू से कहता है, तुम तो बहुत ही तेज हो कैकरॉट। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि गोकू और वेजिटा आपस में फाइट करने लगते हैं। दोनों एक दूसरे पे बहुत सारे पंचेस करने लगते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि गोकू के पंचेस बहुत ही ज़्यादा तेज थे और वो वेजिटा को एक हिट करता है। और फिर इसके बाद गोकू कहता है, हे वेजिटा, क्या यही तुम्हारी ताकत है?
goku की ये बात सुनकर वेजिटा कहता है, तुम मुझे नजरअंदाज कर रहे हो कैकारोट। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि goku सुपर सैयन ब्लू के गॉड एवोल्यूशन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और goku का ये ट्रांसफॉर्मेशन देखकर बहुत लोग शॉक हो जाते हैं। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि वेजिटा भी ये देखकर super Saiyan god blue evolution में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और इस टाइम वेजिटा की भी ताकत बहुत ही कमाल की थी। और फिर इसके बाद वेजिटा कहता है, तो अब लड़ाई का असली मजा आएगा। इसके बाद goku कहता है, तुमने बिल्कुल सही कहा वेजिटा। इसके बाद हम देखते हैं कि वेजिटा goku पे एक ही ब्लास्ट से हमला करता है, लेकिन goku को उस हमले से कुछ भी नहीं होता है, यहाँ तक कि उसे एक खरोच तक नहीं आती है। वेजिटा ये देखकर बहुत ही शॉक हो जाता है और कहता है, क्या ऐसा कैसे हो सकता है, इसे तो एक खरोच भी नहीं आई। और फिर वेजिटा का गुस्सा होकर फिर से goku पे एक हमला करता है, लेकिन इस बार goku वेजिटा के हमले को अपने एक फिंगर से ही रोक लेता है। इसके बाद वेजिटा कहता है, क्या इसने मेरे पंच को अपने एक फिंगर से ही कैसे रोक लिया? वेजिटा goku पर फिर से हमला करने के लिए जाता है, लेकिन goku वेजिटा के पेट पर एक बहुत ही जोरदार पंच करता है। वेजिटा को चोट तो आती है, लेकिन वेजिटा रुकता नहीं है। वो goku पर फिर से अपना पंच करता है, लेकिन goku उसके पंच को बहुत ही आराम से रोक लेता है। इसके बाद वेजिटा कहता है, मुझे तो ये विश्वास नहीं होता, मैं एक प्रिंस ऑफ सैयन हूँ और मैं एक लो क्लास सैयन से हार जाऊंगा क्योंकि वो किंग ऑफ एवरीथिंग है, ऐसा कैसे हो सकता है? इसके बाद हम देखते हैं कि goku वेजिटा से कहता है, हे वेजिटा, क्या हुआ अगर मैं किंग ऑफ एवरीथिंग हूँ? तुम्हें हार मानने की कोई भी जरूरत नहीं है। याद रखो तुम यूनिवर्स सेवन के सबसे ताकतवर योद्धा हो और याद रखना तुम्हें और भी ज्यादा मेहनत करना है और और भी अपनी ताकत को बहुत ही ज्यादा बढ़ाना है ताकि तुम जिनसे प्यार करते हो तुम उन सब की रक्षा कर पाओ। ये बात सुन के वेजिटा goku से कहता है, तुमने ठीक कहा कैकारोट, मैं ये वादा करता हूँ अगली बार मैं और भी ज्यादा ताकतवर बनकर आऊंगा। इसके बाद goku वेजिटा से कहता है, ठीक है वेजिटा, मैं अब चलता हूँ। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि goku अपने अगले ओपोनेंट से फाइट करने के लिए चला जाता है। इसके बाद goku कहता है, तो ठीक है चलो मैं अब तुमसे फाइट करूंगा गोहान, तैयार हो जाओ। इसके बाद गोहान कहता है, ठीक है डैड, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, चलिए इसे शुरू करते हैं। इसके बाद goku कहता है, तो ठीक है गोहान, चलो दिखाओ तुम में कितना दम है। इसके बाद हम देखते हैं कि goku बहुत ही तेजी से गोहान की तरफ जाता है और उस पर अपने पंच से हमला करता है, लेकिन गोहान उसके पंच को ब्लॉक कर लेता है। इसके बाद गोहान कहता है, वाह क्या बात है, डैड की स्पीड तो बहुत ही कमाल की है। इसके बाद हम देखते हैं कि गोहान अपने डैड पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन goku पर इसका कोई भी असर नहीं होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि goku गोहान पर एक बहुत ही जोरदार किक से हमला करता है। गोहान उड़कर बहुत ही दूर जाके गिरता है और goku से कहता है, वाकई में आप बहुत ही ताकतवर हैं डैड। इसके बाद goku कहता है, तुम भी काफी ताकतवर हो गोहान, बस अपनी ताकत पर भरोसा रखो। इसके बाद गोहान goku से कहता है, हे डैड, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? goku कहता है, हाँ क्यों नहीं, पूछो गोहान, आपने आखिर कॉलीफिला को किस क्यों किया? इस पे goku कहता है, क्या मैंने कुछ गलत किया गोहान? इसके बाद गोहान कहता है, आपको पता नहीं डैड, मॉम इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो सकती है। इसके बाद गोकू गोहान से कहता है, मैंने तो सिर्फ़ ये उसका हौसला बढ़ाने के लिए किया, ताकि वो और भी ज़्यादा मेहनत करे और ट्रेनिंग करके जिनसे वो प्यार करती है, उन सभी की रक्षा कर पाए। समझे गोहान? इसके बाद गोहान कहता है, ओ तो ठीक है डैड। इसके बाद गोकू गोहान से कहता है तो ठीक है गोहान, चलो लड़ाई को जारी रखते हैं। गोहान कहता है तो ठीक है फादर, चलिए शुरू करते हैं। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि गोकू और गोहान में बहुत ही जोरदार फाइट होने लगती है और दोनों एक दूसरे पे बहुत ही ज़्यादा किक और पंच की बारिश कर रहे थे। गोहान की तेज़ी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और वो काफ़ी तेज़ी से गोकू पे अपने पंचेस कर रहा था, लेकिन गोकू उसके पंच को रोकता जाता है और उससे कहता है, तुम्हें अभी और सीखने की ज़रूरत है गोहान। वेजिटा और जीरेन की तरह तुम्हें और भी ज़्यादा ट्रेनिंग करनी होगी और ज़्यादा ताकतवर बनना होगा। इसके बाद गोहान गोकू से कहता है, मैं आपको निराश नहीं करूँगा डैड। इसके बाद गोकू कहता है, मुझे हमेशा से तुम पर गर्व है गोहान। इसके बाद हम देखते हैं कि गोकू गोहान का हौसला बढ़ाते हुए उसे हक कर लेता है और फिर इसके बाद गोकू गोहान से कहता है मुझे लगता है आज के लिए बस इतना काफ़ी होगा गोहान। तुम जाकर और मेहनत करो और अगली बार और भी ज़्यादा ताकतवर होकर आना। और फिर हम देखते हैं इसके बाद गोकू कहता है तो चलो देखते हैं अब मेरी लड़ने की बारी किससे है और अब मैं अपनी ताकत का इस्तेमाल आखिर किस पर करूँगा। मुझे लगता है जीरेन उसके लिए सबसे बेस्ट होगा। जीरेन गोकू को देखकर कहता है तो आखिरकार वो वक्त आ गया जब मैं आपसे फाइट करूँगा गोकू सामा। इसके बाद गोकू जीरेन से कहता है, मैं आशा करता हूँ तुम बिल्कुल तैयार होगे जीरेन, क्योंकि मैं अब तुमसे फाइट करने वाला हूँ। इसके बाद दोनों जेनोसामा कहते हैं तो आखिरकार अब हम जीरेन और गोकू की फाइट देखने वाले हैं। जीरेन अपने यूनिवर्स 11 का सबसे ताकतवर योद्धा है तो ये लड़ाई काफ़ी मज़ेदार होगी। इसके बाद ग्रैंड प्रीस्ट भी कहते हैं, ये लड़ाई वाकई में काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। इसके बाद हम देखते हैं गोकू और जीरेन दोनों आपस में कहते हैं तो चलो इस लड़ाई को शुरू करते हैं।
हे गाइस तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और इस वीडियो को अगर नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट में नेक्स्ट पार्ट जरूर लिखना। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you soon in next video.